हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं BK Singh. Sixty seven BPSC pre की तैयारी हम लोग कर रहे कर रहे हैं और अभी सामने जो टॉपिक है वो Current Affairs से रिलेटेड टॉपिक है, जिसमें मैंने कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs को लिया है। आप इसको ध्यान से सुने, क्योंकि जितने भी Current Affairs अभी मैं आपको बताने वाला हूं सब के सब सिक्सटी सेवन बीपीएससी प्री की दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला है यहाँ पर 19 नवंबर 2021 को गुरु नानक देव की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो इसका जवाब हो जाता है पाँच सौ बावनवीं जयंती। गुरु नानक देव इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनका जन्म जो है पटना साहिब में हुआ था, ये आप सब जानते हैं। दूसरा है यहाँ पर 19 नवंबर 2021 को रानी लक्ष्मीबाई की एक सौ तिरानवे जयंती मनाई गई है, ठीक है। और 19 नवंबर के बारे में एक और भी इम्पोर्टेंट है कि 19 नवंबर को विश्व शौचालय दिवस मनाया गया है। तो ये 19 नवंबर से रिलेटेड तीनों बात आपको इम्पोर्टेंट है, तीनों के तीनों याद रखने हैं। तीनों में से इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि भारत जो है साफ सफाई पर विशेष ध्यान दे रहा है, इसलिए शौचालय दिवस जो है ये आपको ध्यान रखने हैं। ये प्रधानमंत्री के कार्यक्रम में भी शामिल है। गुरु नानक देव जी इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह बिहार की धरती से संबंध रखते हैं। और रानी लक्ष्मीबाई मैंने इसलिए यहाँ पर बताया क्योंकि 19 नवंबर की बात चल रही है तो एक सौ तिरानवे जयंती रानी लक्ष्मीबाई की मनाई गई है। तो इस प्रकार से यहाँ पर तीन प्रश्न है। अब आगे मैं ले चलूँ आपको W T A World Trade Association tennis tournament final का खिताब किसने जीता है? तो ये है उत्तर आपका गार्बिन मुगुरुजा। टेनिस से रिलेटेड जितने भी है वो सब कुछ याद रखेंगे। विम्बलडन है आपका, ऑस्ट्रेलियन ओपन है, यूएस ओपन है, जितने भी है पुरुष और महिला दोनों खिताब के बारे में आप विस्तार से जानकारी रखेंगे। आइए जब मैं आगे चलूं तो अगला प्रश्न है, श्रीमद् श्रीमद् रामायणम पुस्तक के लेखक कौन है? तो शशि किरण जो है श्रीमद् रामायणम पुस्तक के लेखक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक हो जाता है सिक्सटी सेवन बीपीएससी एग्जाम के नजरिए को से, ठीक है। अगला प्रश्न है, देश का पहला मत्स्य व्यवसाय इंक्यूबेटर का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो इसका जवाब है गुरुग्राम। गुरुग्राम कहाँ पर है? तो हरियाणा में पड़ता है गुरुग्राम। अगला है कि आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो आपका जवाब हो जाता है Sourav Ganguly. ICC international cricket council पुरुष क्रिकेट समिति के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सौरव गांगुली।
इसके बाद आगे मैं बात करूं तो अगला प्रश्न है, वैश्विक रिश्वतखोरी सूची में भारत किस स्थान पर है? तो 82 बेरासवें स्थान पर है, ये याद रखना है। रैंकिंग जितने भी है, पाँच सात रैंकिंग जो है, सबके सब रैंकिंग आप याद कर लेंगे, क्योंकि जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उलट कर देखेंगे तो कोई ना कोई एक रैंकिंग वाला प्रश्न जो है बीपीएससी जरूर पूछा है। इसलिए यहाँ पर मैंने रिश्वतखोरी सूची को लिख लिया है, मुझे जब सामने आया होगा मैंने लिख लिया। तो इंटरनेशनल रैंकिंग भारत के बारे में आप जरूर याद रखेंगे, कोई ना कोई एक प्रश्न रहता है। युद्ध अभ्यास से रिलेटेड सभी प्रश्नों को आप विस्तार से याद कर लेंगे, क्योंकि युद्ध अभ्यास से रिलेटेड भी प्रश्न प्रतिवर्ष एक ना एक रहता ही है। आइए अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में आयोजित हुए एक्स मालाबार 2021, एक्स मालाबार 2021, एक्स मालाबार जो है यह युद्ध अभ्यास का नाम है और वर्ष 2021 में हुए हैं। इसमें कौन-कौन से देश शामिल हुए थे? तो एक्स मालाबार में जो है क्वाड देश शामिल हुए थे, जिसमें भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका शामिल है। अगला प्रश्न है, देश का पहला मालाबार प्लस, अगला प्रश्न है कि देश का पहला वाटर प्लस प्रमाणित शहर, वाटर प्लस सर्टिफाइड सिटी किस शहर को घोषित किया गया है? तो वाटर प्लस सर्टिफाइड सिटी जो है वह इंदौर को घोषित किया गया है। ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न है, अगस्त 2021 में एमसर सूची, रामसर सूची, एमसर ने रामसर सूची में चार स्थलों को शामिल किया गया है। रामसर साइट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और चारों स्थान याद रखेंगे, चार में से कौन सा पूछा जाएगा ये कहना बहुत मुश्किल है। अब इनकी कुल संख्या कितना हो गई है? पहले 40 थी, वर्तमान सॉरी 42 थी, 42 थी, अब कितना हो गया? 46 हो गई है। तो वेटलैंड आर्द्र भूमि को जो है, वेटलैंड बोलते हैं आर्द्र भूमि को, थोड़ी गिल्ली मिट्टी को, तो उसको रामसर सूची में शामिल किया गया है इस बार। तो, तो कुल चार स्थलों को शामिल किया गया है। दो साइट्स हरियाणा के हैं और दो साइट्स कहाँ के हैं? गुजरात के हैं। हरियाणा के दो जगह जो है वो कौन कौन सा है? एक है सुल्तानपुर, दूसरा है भिंडावास। और गुजरात के जो दो साइट है, दो जगह है, दो प्लेस है, वो कौन कौन से है? एक है थोल और दूसरा क्या है? बघावन। तो ये दो रामसर साइट गुजरात के हैं और दो रामसर साइट कहाँ के हैं? हरियाणा के हैं। आपको चारों रामसर साइट के बारे में ये मुख्य बिंदु जो है याद रखना है। आइए मैं आगे आपको और भी प्रश्न यहाँ पर है अफगानिस्तान से भारतीय नागरिकों की निकासी के मिशन जो था, एक मिशन के तहत अफगानिस्तान में जब सत्ता परिवर्तन हुआ तो वहां से सभी नागरिकों को निकाला गया, जितने भी भारतीय नागरिक थे। तो उस मिशन का नाम क्या था? ये मिशन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मिशन का नाम था ऑपरेशन देवी शक्ति। कौन सा मिशन था? ऑपरेशन देवी शक्ति। उसके बाद मैं अगले प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पर है ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए नौकरी में आरक्षण प्रदान करने वाला पहला राज्य कौन सा बना? कर्नाटक बना। हालांकि आरक्षण बहुत कम मिल रहा है, यहाँ पर सिर्फ एक प्रतिशत आरक्षण देने की बात कही गई है। तो ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए जो नौकरी में आरक्षण प्रदान कौन सा राज्य करेगा? कर्नाटक पहला राज्य है जहां पर ट्रांसजेंडर लोगों के लिए एक प्रतिशत आरक्षण देगा सरकारी नौकरी में। और यहाँ पर एक और प्रश्न है, आईडीएम यानी प्रबंधन विकास संस्थान द्वारा जारी विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में तैतालीसवां स्थान भारत का है, जो पूर्ववत बना हुआ है। यानी 2021 के पहले भी प्रबंधन विकास सूचकांक में जो भारत की रैंकिंग थी वह 43 थी और वर्तमान में भी अपने स्थिति को बरकरार रखा है। तो इस प्रकार से मैं प्रत्येक दिन या फिर एक दो दिन के अंतराल पर कोशिश करूंगा कि जो इम्पोर्टेंट Current Affairs है, साधारण सभी प्रकार का नहीं, वैसे Current Affairs जो बीपीएससी प्री के एग्जामिनेशन के नज़रिए से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस प्रकार के प्रश्न को लेकर के मैं आपके बीच आऊँगा। निश्चित रूप से नियमित आप वीडियो देखा कीजिए, क्योंकि साधारण किसी बात के लिए मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ। जो इम्पोर्टेंट है, जो महत्वपूर्ण है, जो एग्जाम में पूछे जाने की संभावना जिसकी अधिक होती है, इसी प्रकार के कुछ प्रश्न को लेकर के मैं आपके बीच आता हूँ। धन्यवाद।